Hello friends, welcome to Khana expert. तो आइए मैं कुछ नई रेसिपी लेके आई हूँ। यहाँ मैंने चावल निकाल रही हूँ, देख सकते हैं। और मैंने इस चावल को क्या करना है आगे वीडियो में देखिए। यहाँ मैंने गोभी ले ली है कटी हुई और यहाँ मैं धो रही हूँ और अच्छे से धोऊंगी दो चार पानी से। उसके बाद मैं यहाँ रख ली हूँ पानी में डाल के। यहाँ मैंने प्याज और टमाटर और लौंग, इलायची, दालचीनी वगैरह ले ली हूँ। और यहाँ मैंने चावल ले लिया है धो के। तो अब अच्छे से धो लीजिए चावल को तीन चार पानी से अच्छे से। मैं चार पानी से धोई हूँ। और यहाँ मैंने जीरा ले लिया है और वो जो मैंने यहाँ इलायची और दालचीनी मैंने डाल दिया है, लौंग डाल दिया है, प्याज टमाटर मैंने डाल दिया है, देख सकते हैं आप लोग। और अब इसको मैं भूनूंगी अच्छे से। तो यहाँ पकने देती हूँ, इसको मैं भूनूंगी पहले। देख सकते हैं मैं कुछ नया स्पेशल बनाने वाली हूँ आज चावल से। तो आइए देखा जाए इस वीडियो को। तो ये मैंने कुकर में बनाना है। तो यहाँ मैंने कुकर में गोभी को डाल रही हूँ। अब इसको मैं फ्राई करूँगी अच्छे से, भुन जाए। देख सकते हैं आप, यहाँ मैंने हल्दी ले ली है, इसमें हल्दी डाल दी हूँ एक चम्मच, और एक चम्मच गरम मसाला या सब्जी मसाला कुछ भी डाल सकते हैं आप। और उसके बाद मैंने यहाँ अच्छे से भूनना है और नमक डाल देने हैं स्वाद अनुसार, और इसको अच्छे से भूनते रहने हैं। पानी तो अपने आप इसमें छूटा है। और अब मैं यहाँ चावल जो धोई हुई थी वो निकाल ली हूँ इसमें डालने के लिए, देख सकते हैं आप, और डाल रही हूँ। तो आप बताएं कि मैं क्या बनाने वाली हूँ आज कुछ नया। तो अगर वीडियो को पसंद आए तो लाइक कमेंट ज़रूर करें। और बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद जो इस वीडियो को आप लोग देख रहे हैं, अपना समय कीमती वक्त इस वीडियो पे दे रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और देख सकते हैं इस तरह से मैं भूनती जाऊंगी। और यहाँ मैंने पानी डालना है। तो यहाँ मैंने एक गिलास अभी दिया है मैंने पानी, उसके बाद दो, यहाँ मैंने लगभग चार गिलास मैंने यहाँ पानी डाल चुकी हूँ। और अब आप देख सकते हैं इसको मैं मिला रही हूँ इस तरह से, और ये अच्छे से मिल गया है। और यहाँ मैंने कुकर को बंद कर देना है। अब कुकर के ढक्कन को ऐसे लगा के अब बंद करने हैं और फिर मैं इंतज़ार कर रही हूँ ये खोलने का। देखिए यहाँ मैंने दो सीटी के बाद, दो सीटी या एक सीटी के बाद आप खोल सकते हैं। तो यहाँ मैंने दो सीटी लगाई है और मैंने देखिए कितना स्पेशल नमकीन चावल बन के रेडी हो गया है।